हेलो बच्चों, आज की वीडियो में आप सबका स्वागत है। किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए जब हमें अपना 11 का सेशन स्टार्ट करना चाहिए, तो वो सारी चीजों को आज हम इस सिंगल वीडियो में कवर अप करेंगे और साथ के साथ ये बताऊंगा कि किन किन बातों को और आपने यहाँ पर ध्यान में रखना है और किन किन मिस्टेक को यहाँ पर आपने नहीं करना जो आप प्रीवियस क्लास में करके आ गए हो। तो यहाँ पर मैं आपको पूरा एक फुल ईयर एक RoadMap देने आया हूँ, जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो आप डेफिनेटली अपने 11 में अपना बेस स्ट्रॉन्ग करोगे। बिकॉज अगर आपका 11th अच्छा नहीं होगा तो 12th आपका खराब हो जाएगा। बिकॉज जैसे आपका 9 क्लास फाउंडेशन होती है 10 क्लास की, वैसे ही 12 क्लास के लिए 11 के आपकी फाउंडेशन है। तो यहाँ पर आपको बताया था कि हम किन किन बातों पर यहाँ पर आपको पूरा यहाँ पर बताने वाले हैं। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्लास 10 और वर्सेस class 11 में क्या डिफरेंस है। देन उसके बाद कौन कौन सी रिसोर्सेज हम फॉलो करें अपनी class 11 में। आइदर आप साइंस स्टूडेंट्स हो, आइदर आप कॉमर्स स्टूडेंट्स हो, या फिर आपने आर्ट्स ले रखी है, तो किन किन रिसोर्सेज को हमें फॉलो करना चाहिए, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए सारा साल जिससे हम अपने अकेडमी काफी अच्छा स्कोर करें, कौन कौन सी मिस्टेक हमें नहीं करनी चाहिए और कुछ प्रो टिप्स जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि मैं 11th क्लास में रहता हूँ तो मैंने कैसे इसको फेस किया था और मैंने 11th क्लास में कैसे अपने फर्स्ट आया था अपनी क्लास में, जिस करके मैं 12th में काफी अच्छा ग्रो किया। बिकॉज 11th अगर आपकी अच्छी नहीं होगी तो 12th आपका बिल्कुल खराब हो जाएगा। तो इस करके वन बाय वन मैं सारे पॉइंट्स को यहाँ पर आपको क्लियर करूंगा, जिससे आपको क्लैरिटी हो जाए कि यार 11th क्लास में मुझे भी सीरियस होना चाहिए। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि क्लास 10th और वर्सेस class 11 में क्या डिफरेंस होता है। क्लास 10th में आपको बताया कि आपके हर एक बच्चे के अपने सेम सब्जेक्ट होते हैं, 5 सब्जेक्ट तो सबके कॉमन होंगे। लाइक उसने इंग्लिश पढ़ा, हिंदी पढ़ा, फिर उसने साइंस कॉमन पढ़ी जिसके अंदर फिजिक्स, बायो, केमिस्ट्री सारी इंक्लूड होती है। देन उसके बाद आपने मैथ्स पढ़ा, आइदर वो बेसिक होगा या फिर स्टैंडर्ड होगा। बस 11 में ऐसे नहीं होता। 11 में क्या हो जाएगा, आपकी स्ट्रीम सिलेक्शन अलग हो जाएगी। कई बच्चे आर्ट्स ले रहे होंगे, कई आपके कॉमर्स विद मैथ ले रहे होंगे, कोई विदाउट मैथ ले रहा होगा, कोई आपका साइंस पीसीएम ले रहा होगा, कोई पीसीएम भी ले रहा होगा, या फिर कोई पीसीबी ले रहा होगा। और इतना याद कर दूं कि 11 के आए क्लास 10 से डबल हार्ड है। अगर आपको क्लास 10 अगर हार्ड लगी है तो 11 आपको डबल हार्ड लगने वाली है, बिकॉज यहाँ पर आपका इतना इजी नहीं है। बिकॉज यहाँ पर आप जो चैप्टर आप 10 क्लास में पढ़ के आए हो आइदर साइंस में, तो वो चैप्टर आपका यहाँ पर डिटेल में होना चाहिए। तो इस करके यहाँ पर मैं आपको डीमोटिवेट नहीं कर रहा, यहाँ पर मैं आपको एक सच्चाई बता रहा हूँ। यहाँ पर आपका 11 थोड़ा सा हार्ड है, तो इस करके आपको फोकस करना पड़े। कोई भी आपको बोले कि यार 12th में पढ़ लियो 11 को मैटर नहीं करती, वो सबसे बड़ा बेवकूफ है। बिकॉज 11 के अगर कंसेप्ट क्लियर नहीं होंगे तो 12th आपको बिल्कुल समझ नहीं आएगी। और यहाँ पर आपको बताया जाता हूँ कि चाहे आप 10th क्लास में टॉपर हो या फिर अगर आप 10th क्लास में बैक बेंचर हो या फिर आप एवरेज स्टूडेंट्स हो, 11th क्लास में सारे इक्वल हो जाते हैं। और यहाँ पर आपको खुद दिखेगा, बिकॉज अभी अब अपकमिंग आपके हाफ ईयरली एग्जाम होंगे या फिर यूटी एग्जाम होंगे, क्लास में टॉप किया होगा 95% लाया होगा, उसके अभी देखना यूटी एग्जाम में काफी कम मार्क्स आने वाले हैं। और खुद आप देखोगे, और जो बच्चा 10th क्लास में नॉर्मल था वो 11 में काफी अच्छा स्कोर करेगा। बिकॉज ऐसा क्यों है? बिकॉज वो इंटरेस्ट ले रहा है उस सब्जेक्ट में। तो इसलिए जरूरी नहीं है कि 10th क्लास में अगर बच्चा वीक है तो 11 में वीक होगा।
शायद उसको एक ऐसा सब्जेक्ट मिल गया जिसमें उसकी रुचि है, उसका इंटरेस्ट है, जिस करके वो अपना इंटरेस्ट से उसको पढ़ रहा है और अच्छा स्कोर कर रहा है। तो इसलिए इलेवन क्लास में आपने कोई भी स्ट्रीम ले रखी हो उस पर आप इंटरेस्ट लगाइए, तभी आपको वो चैप्टर समझ आएगा, वही सब्जेक्ट आपको समझ आएगा, तभी आप उसमें अच्छा स्कोर करोगे। तो इसलिए यहाँ पर आपको बताया था कि क्लास टेंथ और class 11 काफी डिफरेंस है। क्लास टेंथ तक बच्चे सारे बराबर होते हैं, हर एक का सब्जेक्ट सेम होता है, बस class 11 में आपके सारे सब्जेक्ट चेंज हो जाते हैं और वहां पर आपको डिटेल में पढ़ना पड़ता है। तो इसलिए यहाँ पर आपको क्लियर कर देता हूँ कि class 11 इतनी इजी नहीं है, ना ही ज्यादा हार्ड है, एज पर your condition है। अगर आप उसको डेली पढ़ोगे तो आपको वो इजी लगेगी, अगर आप नहीं पढ़ोगे तो वही चीज आपको क्या लगेगी, हार्ड लगेगी। तो ये चीज मैंने आपको बता दी है। अब मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ कि कौन कौन से रिसोर्सेज आपको फॉलो करने हैं। यहाँ पर आपको क्लियर ही कर दूं कि सबसे पहले आपने क्या फॉलो करना है, एनसीईआरटी। बिकॉज चाहे आप कॉमर्स हो या फिर आप कोई भी स्ट्रीम के हो, चाहे आप साइंस के हो या फिर आर्ट्स के हो, सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी आपकी ये होनी चाहिए कि एनसीईआरटी को आपने पढ़ना है और हर एक एक चैप्टर आपने एक एक पेज को ध्यान से पढ़ना है। बिकॉज 60 टू 70% जो आपका पेपर आएगा वो एनसीईआरटी में से आएगा। क्यों आएगा? बिकॉज जो आपका 11 का पेपर है वो आपके स्कूल के टीचर बनाएंगे, ये आपका कोई बाहर से नहीं आएगा, ना ही cbse से आएगा। बिकॉज जो 11 क्लास के पेपर होते हैं वो आपके स्कूल वाले टीचर ही बनाएंगे जो आपको पढ़ाएंगे। तो इसलिए 60 से 70% आपका एनसीईआरटी से आने वाला है, इस करके एनसीईआरटी को जरूर आपने रीड करना है। अब इसके साथ साथ आपने और क्या फॉलो करना है, आपको पता है कि अब मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके आगे और इस साल आपका पैटर्न भी चेंज हो गया है, आपकी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की वेटेज आपकी इंक्रीज हो गई है और शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन की डिक्रीज हो गई है, जिस करके अब आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पे फोकस करना पड़ेगा। तो एनसीईआरटी तो रीड करनी करनी है, बिकॉज कई बार क्या होता है एनसीईआरटी के question in term of multiple choice question में आए, तो जिस करके आपने ये चीज रीड करनी है। अब इसके साथ आपने टेंथ क्लास में एग्जाम्पलर पढ़ी थी, तो इलेवन क्लास में भी आपने क्या करना है, एग्जाम्पलर पढ़ने हैं और देन प्लस पीवाईक्यू आपने पढ़ना है। पीवाईक्यू मतलब कि जो आपके रिसेंटली स्कूल में क्वेश्चन रिपीट हो रखे हो, बिकॉज यहाँ पर आपका बोर्ड का तो हिसाब है नहीं कोई, बिकॉज बोर्ड में से कोई पेपर आएगा नहीं, तो इसलिए इलेवन का पेपर तो आपका स्कूल से बना होगा। तो इसलिए आपने क्या करना है, अपने जो सीनियर्स है उनमें से आपने अपने स्कूल के पेपर को कलेक्ट करना है, जिससे आपको आइडिया हो जाए कि आपके स्कूल में इलेवन का पेपर कैसा बनता है। तो ये चीजें आपको करनी है। क्वेश्चन राइज करेगा कि सर ये मैं सारी चीजें कहाँ से करूँ, तो यहाँ पर मैं आपको एक पर्सनल एक्सपीरियंस से एक बेस्ट बुक यहाँ पर आपको रिकमेंड करता हूँ, जिससे आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्जाम्पलर पीवाईक्यू आपके कवर अप हो जाए। अब वो कौन सी बुक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आपका ओसवाल बुक का क्वेश्चन बैंक है। आइदर आप साइंस स्ट्रीम हो या फिर आप कॉमर्स या फिर आर्ट्स, ये सारे सब्जेक्ट के आपके क्वेश्चन बैंक आएंगे, जिसमें आपको मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन मिल जाएंगे, 1 मार्कर, 2 मार्कर, 3 मार्कर, और साथ के साथ आपके एनसीईआरटी एग्जाम्पलर के सारे क्वेश्चन कवर अप है। तो ये एक बेस्ट बुक है जो आपके लिए होने वाली है, और अगर आप इसको अभी से ही फॉलो करोगे तो आपके साथ साथ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हो जाएंगे और आपके यूटी या फिर जो हाफ ईयरली एग्जाम आने वाले हैं उसमें आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो ये रिसोर्सेज आपको कंप्लीट करने हैं। और अगर बात हुई मैथ्स की, तो मैथ्स के लिए तो मैं आपको RD Sharma और एनसीईआरटी का सोल्यूशन प्रोवाइड करा रहा हूँ अपने दूसरे चैनल पर। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लिंक आप डिस्क्रिप्शन से ले लेना।
लिंक क्लिक करके आपको हमारा चैनल मिल जाएगा और वहां पर आप सब्सक्राइब करके अपने चैप्टर्स को कंप्लीट कर सकते हो, बिकॉज वहां पर मैं RD Sharma और एनसीईआरटी का सोल्यूशन आप सबको प्रोवाइड कर रहा हूँ, वो भी लेटेस्ट एडिशन बुक से। और अगर आपने अभी तक रिव्यू भी नहीं देखा RD Sharma का तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन से ले लेना, वो आपको पूरा रिव्यू आपको मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। स्ट्रेटजी यहाँ पर आपको स्टार्टिंग से ही पढ़ना पड़ेगा, बिकॉज चाहे आप ट्यूशन जा रहे हो या फिर आपने प्राइवेट ट्यूशन ले रखे है या फिर आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हो। अगर आप यूट्यूब पे पढ़ रहे हो तो कोई एक बेस्ट टीचर जो जिससे आपको समझ आ रहा है उसको आप स्टार्टिंग से फॉलो करो, जिससे आप धीरे धीरे सारे सब्जेक्ट को अपने कंप्लीट कर सको। ये नहीं कि आप एग्जाम टाइम पढ़ रहे हो। अगर आपको पढ़ना है और अच्छा स्कोर करना है, अपना बेस स्ट्रॉन्ग करना है, तो इसलिए आपको फर्स्ट डे से ही पढ़ना पड़ेगा। अगर आप सोच रहे हो कि यार रिजल्ट आ जाए टेंथ का फिर मैं पढ़ूंगा, फिर आपका बिल्कुल खराब हो जाएगा, बिकॉज अभी क्या है बहुत कम बच्चे पढ़ रहे हैं। तो इसलिए अभी आपके पास एक एडवांटेज है कि अभी से यार थोड़ा थोड़ा हर एक सब्जेक्ट का पढ़ना स्टार्ट कर दो, जिससे आपको एडवांटेज मिलेगी। और साथ के साथ यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि अब आप क्या करोगे, शॉर्ट नोट्स भी बनाओगे, बिकॉज शॉर्ट नोट से क्या बेनिफिट मिलेगा, जो जो अगर आप चैप्टर पढ़ रहे हो, आइदर आप फिजिक्स पढ़ रहे हो, फिजिक्स की अगर आप रेफरेंस बुक से पढ़ रहे हो तो वहां पर आप जो जो मेन मेन पॉइंट्स पढ़ रहे हो उसको आप कॉपी में नोट डाउन करते चले जाओ, बिकॉज वो एक ऐसे नोट्स होंगे जो आप प्री बिफोर एग्जाम उसको रीड आउट करोगे, जिससे आपका टॉपिक रिकॉल हो जाएगा। और शॉर्ट बनाने से फायदा क्या होता है कि आपको समझ भी आने लग जाएगा और आप खुद रिवाइज भी करोगे अपने टॉपिक को, बिकॉज जब आप खुद सेल्फ प्रैक्टिस करोगे, अपनी बुक को रीड आउट करोगे, तब आपको ज्यादा अंडरस्टैंडिंग होगी और आपको पता होगा कि ये टॉपिक क्या कह रहा है। तो इसलिए अपने साथ के साथ शॉर्ट नोट जरूर बनाए। अगर आप सोच रहे हो कि यार मैं बने बनाए नोट्स ले लूं, उसका कोई फायदा नहीं होगा, बिकॉज वो तो आप बने बनाए ले रहे हो, वो तो मार्केट में भी अवेलेबल है, हम भी आपको प्रोवाइड कर देंगे, पर उसका इतना बेनिफिट नहीं होगा जितना आप खुद अपने सेल्फ नोट्स बनाओगे। तो इसलिए यहाँ पर आपकी स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए कि स्टार्टिंग से पढ़ो और एनसीईआरटी को सबसे पहले फॉलो करो। दूसरी बुक पे मूव करने से पहले आप एनसीईआरटी को प्रायोरिटी रखें और इसके एक एक पैराग्राफ को अच्छी तरह रीड आउट करें। यही आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए। और फर्स्ट डे से आपने पढ़ना है, और जब आपकी छुट्टियां है तो तब तो आपने ज्यादा पढ़ना है। और ये बिल्कुल अपने माइंड में नहीं सोचना कि यार इलेवन क्लास तो बेकार है, हम ट्वेल्थ में एक साथ पढ़ेंगे। पर अगर आपने कोई ड्रीम सोची हुई है, आपने गोल सोचा हुआ है, तो उसको पाने के लिए आपको इलेवन से ही मेहनत करनी पड़ेगी। बिकॉज अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की भी प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसमें मैक्सिमम जो क्वेश्चन आपके राइज होते हैं वो इलेवन क्लास के होते हैं। तो इस करके इलेवन क्लास के टॉपिक को आप जरूर अपना स्ट्रॉन्ग रखें, तभी आपकी इलेवन अच्छी होगी और ट्वेल्थ आपका दिक्कत नहीं होगी आपको, because most of the chapter आपके डायरेक्टली यूज होंगे आपके ट्वेल्थ क्लास में। तो इसलिए आपकी ये स्ट्रेटजी आपको फॉलो करनी चाहिए। बाकी यहाँ पर मैं अपने कुछ पर्सनल एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको बता देता हूँ कि कौन-कौन सी मिस्टेक आपको नहीं करनी चाहिए। कई बच्चे क्या होते हैं कि स्टार्टिंग में नहीं पढ़ते और वो थोड़ी देर बाद पढ़ते हैं, ये सबसे नंबर वन मिस्टेक होती है। तो इसलिए आपने फर्स्ट डे से पढ़ना है। सेकंड मिस्टेक, अगर आपके मैथ्स में अगर कैलकुलेशन अगर आपकी वीक है तो आप पहले नाइन्थ और टेंथ का मैथ्स का बेसिक स्ट्रॉन्ग करें, तभी आपको इलेवन का मैथ्स समझ आएगा। और अगर आपको फिजिक्स के टॉपिक नहीं समझ आ रहे तो सबसे पहले टेंथ क्लास के टॉपिक को रीड आउट करें, उसके बेसिक समझे, तभी आपको इलेवन क्लास के फिजिक्स, अकाउंट्स होगी या फिर इकोनॉमिक्स या फिर आपका आर्ट्स के ह्यूमैनिटी सब्जेक्ट हो गए, तभी आपको समझ आएंगे। तो ये मिस्टेक आपको नहीं करनी और किसी के बहकावे में आकर आपने रश डाउन नहीं करना, बिकॉज अगर आप अभी आराम से बैठे रहोगे तो इलेवेंथ में अगर आपने मस्ती से अपनी निकाल ली तो ट्वेल्थ में आपको काफी ज्यादा सफर करना पड़ेगा और तब आपको दो क्लासेस एक साथ पढ़नी पड़ेगी। बिकॉज हम हर साल बच्चों को देखते हैं कि, कि इलेवन वो मजे से उतार निकाल लेते हैं और ट्वेल्थ में डबल प्रैक्टिस करते हैं, बिकॉज उसको इलेवन का ही पढ़ना पड़ता है और ट्वेल्थ का भी। तो ऐसी गलती आप बिल्कुल मत करें, बिकॉज अभी आपके पास टाइम है, तो आप साथ के साथ इलेवन को पढ़े और देन नेक्स्ट ईयर अपना ट्वेल्थ पे बेस अपना फोकस करें। और जब आपका बोर्ड एग्जाम के बाद जब आपका कॉम्पिटेटिव एग्जाम होगा देन आप इलेवन ट्वेल्थ दोनों को रिकॉल करके अपना कॉम्पिटेटिव एग्जाम को क्रैक करोगे। तो ये एक स्ट्रेटजी होनी चाहिए और ऐसी गलती आप बिल्कुल ना करें। तो ये था एक Full Year RoadMap जो मैं आपके यहाँ पर शेयर कर रहा था। आई होप आपको अब क्लियर हो गया होगा कि इलेवेंथ आपके लिए कितनी इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आज से लग जाइए अपनी प्रैक्टिस करने। सिलेबस आपका कम कम है तो इसलिए आपको कभी दिक्कत नहीं होगी, तो इसलिए अभी आप लग जाइए। रिजल्ट आपका जैसा आएगा वो आएगा, आप रिजल्ट का वेट मत करिए, अपनी इलेवन क्लास की जर्नी को स्टार्ट कर दीजिए और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे इस वीडियो को लाइक करें, ज्यादा शेयर करें और हमारे दूसरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, बिकॉज वहां पर आपको डेली मिलने वाला है सोल्यूशन। बिकॉज कुछ चैप्टर्स मैंने वहां पर आपको डाल दिए, कुछ एक्सरसाइज अपलोड कर दिए, बाकी आपकी जल्द अपलोड हो जाएगी। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care.